नमस्कार दोस्तों, अमित की रेमेडीज़ में आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में जानेंगे कि कौन से वो रंग है जो दीवारों पर लगाने से धन का नाश होता है और साथ ही जानेंगे कि कौन से वो रंग होते हैं जो धन को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो देखते रहिए और जानिए। तो दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार रंगों का हमारे जीवन में बहुत ही खास अहमियत होता है। रंगों से इंसान अच्छी बुरी सही गलत चीज़ों की पहचान कर सकता है। रंगों से पॉजिटिव और नेगेटिव एनर्जी का संचार होता है। इसलिए हमें घर के दीवारों पे जो हम रंग लगाते हैं, वो रंग लगाते टाइम हमें ये ज़रूर जान लेना चाहिए कि कौन सा रंग कौन सी दीवार पे सही होता है वास्तु के अनुसार, और उस हिसाब से उस दीवार पे उस दिशा पे वही रंग हमें लगवाना चाहिए। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के हिसाब से हम घर के जिस रूम में जाते हैं वहाँ मौजूद चीज़ों को देखकर हमारे मन में उनसे जुड़े विचार आते हैं। जैसे कि किचन में अगर हम जाते हैं तो खाने रिलेटेड विचार हमारे मन में आता है। अगर बेडरूम में जाते हैं तो हमें आराम करने का या शयन करने का विचार मन में आता है। स्टडी रूम में अगर जाते हैं तो पढ़ने का मन आता है, पढ़ने का मन होता है। पूजा घर में जाते हैं तो भगवान का ध्यान मन में आता है। पर ऐसा तभी संभव हो पाता है जब आप उन रूम्स में, उन कमरों में पॉजिटिव माहौल का निर्माण करते हैं। और ये पॉजिटिव माहौल का निर्माण कैसे होगा? सही प्रकार का, सही तरह का रंग अगर आप उन रूम के दीवारों पे लगवाते हैं तो ही तो ही ये आपको शुभ रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, वास्तुशास्त्र के हिसाब से अलग-अलग रंग हमारे मन में अलग-अलग प्रभाव डालते हैं। फॉर एग्जांपल, भड़कीले रंग के कारण धीरे-धीरे हमारा जो स्वभाव है वो उग्र हो जाता है, हम क्रोधी हो जाते हैं। कुछ फीके रंग से घर में शोक और दुख से भरा हुआ घर जो है वो लगता है। अगर आप फीके, कुछ फीके रंग ऐसे होते हैं जो लगवाते हैं तो घर शोक और दुख से भरा हुआ लगता है। कुछ भड़कीले रंग ऐसे होते हैं जो हमारे स्वभाव को धीरे-धीरे उग्र बना देता है, हमें क्रोधी बना देता है। तो रंग न सिर्फ आँखों को रिलैक्स फील कराता है बल्कि हमारे मन और विचार और ग्रहों पर भी असर डालता है। इसलिए वास्तुशास्त्र की माने तो यदि आप घर में दिशाओं के अनुसार रंग लगाते हैं तो जीवन में कठिनाइयों का सामना आपको कम करना पड़ेगा। तो आइए जानते हैं कि घर के अंदर वास्तु के अनुसार कौन सी दिशा में कौन सा रंग कौन से दीवार पर लगाना चाहिए जो आपके लिए बेहद शुभ होता है। तो सबसे पहली बात, उत्तर पश्चिम दिशा में आपका सबसे बड़ा कमरा होना चाहिए वास्तु के हिसाब से, जिसे आप मास्टर बेडरूम भी कहते हैं। ये घर का बहुत ही खास कमरा होता है और ये घर के किसी मुख्य, ये जो कमरा होता है ये घर के मुखिया को ही दिया जाता है, क्योंकि ये मुख्य कमरा होता है और ये मुखिया के लिए ही होता है। और इस कमरे को बनवाना चाहिए उत्तर पश्चिम दिशा में, ठीक है। अब इस कमरे में ही लोगों की दाम्पत्य जीवन भी शुरू होती है, तो इस कमरे में हमेशा मिट्टी से जुड़े रंग लगाने चाहिए।
लाइक हल्का लाल, गेहुआ, हल्का भूरा, ऐसे रंग। ऐसे रंग जो हैं ये आपके गुरु ग्रह को, बृहस्पति ग्रह को मजबूत करते हैं। पति पत्नी के बीच प्रेम और सम्मान बनाता है, बनता है, बढ़ता है। तो इस कमरे में कभी भी नीला रंग, पीला रंग या आँखों को चुभने वाला रंग नहीं लगाना चाहिए। ऐसे रंग आपके मन को विचलित कर सकता है। पति पत्नी के बीच वाद विवाद हो सकते हैं, झगड़े हो सकते हैं, कलह हो सकता है, अशांति हो सकती है। तो इसीलिए जैसा मैंने कहा कि इस कमरे में मिट्टी से जुड़े रंग लगाइए, जैसे कि हल्का लाल, गेहुआ, हल्का भूरा। इससे आपका गुरु मजबूत होगा, पति पत्नी के बीच रिश्ते मजबूत होंगे, प्रेम बढ़ेगा, सम्मान बढ़ेगा। अब आगे बढ़ते हैं, बच्चों के लिए कौन सा दिशा में, कौन से दिशा में कमरे बनाने चाहिए और उसमें क्या रंग करना चाहिए। बच्चों के लिए कमरे पूर्व या पश्चिम दिशा में होने चाहिए और बच्चों की उन्नति के लिए हमें ऐसे रंग सिलेक्ट करने चाहिए जो उनकी मेमोरी पावर को बढ़ाता है, साथ ही मन को हमेशा शांत रखता है। बच्चों के रूम को हमेशा हल्का पीला, हल्का पर्पल, हल्का नीला रंग से आपको रंग लगवाना चाहिए। इस बात का आपको ध्यान देना है। इससे पढ़ाई के टाइम पे उनका मन जो है वो शांत रहता है और उनका मेमोरी पावर भी बढ़ता है। अब दोस्तों, घर की बाहरी दीवारों पे कौन सा रंग करना चाहिए? घर की बाहरी दीवारों की बात करें तो उनमें कौन सा रंग लगाना शुभ होगा आपके लिए? तो दोस्तों, यदि आपका मेन गेट, मेन दरवाज़ा दक्षिण दिशा में हो तो घर के लिए ये सुख शांति के लिए ये आप अपने घर के बाहरी दीवारों पे नीला रंग लगवा सकते हैं। आपका जो मेन गेट है, मेन दरवाज़ा है, अगर वो दक्षिण दिशा में है तो ये सुख शांति का प्रतीक आपके लिए बनेगा अगर आप घर में नीला रंग, मतलब बाहरी दीवारों पे नीला रंग लगवाते हैं तो। ये रंग जो है सुख समृद्धि लाता है, सुख समृद्धि का रंग माना जाता है। इसके अलावा आप घर के बाहरी दीवार पे सफ़ेद, पीला या बैंगनी कलर भी लगा सकते हैं। ये सभी रंग बहुत शुभ होते हैं। घर की सीलिंग पे कौन सा रंग लगाना चाहिए? दोस्तों, जब हम सोते हैं तो हमारा मुंह ऊपर की तरफ ही होता है, इसलिए इस जगह में हम जो भी रंग लगाते हैं वो बहुत सोच विचार करके लगाना चाहिए, क्योंकि इसका सबसे ज़्यादा असर हम पे ही पड़ता है, हमारे मन पे पड़ता है। वास्तु के अनुसार अगर देखें तो वाइट कलर शांति का प्रतीक है और मन में इसके अच्छे प्रभाव ही पड़ते हैं, इसलिए हमेशा घर की जो सीलिंग है उस पर वाइट कलर ही करवाएं, दूसरा कोई रंग ना लगवाएं, स्पेशली लाल रंग तो भूल से भी ना लगवाएं। अब अगर आपके घर में गेस्ट रूम है तो मेहमानों के इस रूम में आपको ऐसे रंग लगवाने चाहिए जो कि उत्तेजित करने वाले रंग ना हो। इनमें आपको हमेशा हल्के रंग का इस्तेमाल ही करवाना चाहिए, मतलब हल्के रंग ही आप इसमें लगवाइए।
साथ ही आपके घर में जो मेहमान आते हैं ना, वो भी इन हल्के रंग को देख के उनका मन भी जो है बड़ा सौम्य हो जाता है, शांत हो जाता है, अच्छा रहता है मन उनका भी। तो कभी भी जो गाढ़े डीप कलर होते हैं वो या फिर भड़काऊ टाइप रंग, ये सब नहीं लगाना चाहिए। हमेशा जो गेस्ट रूम होता है उसमें हल्के रंग का इस्तेमाल करना चाहिए। अब बारी आती है कि किचन में कौन सा रंग करना चाहिए। तो किचन में हमेशा जो है फीके रंग ही लगवाना चाहिए किचन, क्योंकि किचन का माहौल वैसे ही उग्र रहता है, क्योंकि वहाँ पे खाने, खाना बनता है ना, तो आग जलता है, गैस से ही सही, चूल्हे से ही सही, जिससे भी सही, आग का वहाँ पे उपयोग होता है, तो वो वैसे ही उग्र बना रहता है वो रूम, उसमें इसीलिए हल्का जो फीका रंग होता है उसका इस्तेमाल करना चाहिए, ताकि किचन में आने से हमारा मन जो है वो शांत रहे, हम शांति फील करें। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक एक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह की इन्फॉर्मेशन, इस तरह के नॉलेज, इस तरह की बातें लाता रहता हूँ आप सभी लोगों के लिए। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए टाटा।